नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। द गैजेटियर ऑफ बीकानेर से संदर्भ लेकर आज एक ऐसी कहानी आपके सामने रख रहा हूँ जिसकी कल्पना उस समय में शायद कोई शासक कर सकते थे, क्योंकि एक ऐसा दौर था जब औरंगजेब का प्रभुत्व न सिर्फ उत्तर भारत में वरन दक्षिण भारत में भी बढ़ता जा रहा था। और ये घटना है 7 मार्च सोलह सौ बहत्तर ईस्वी की। बीकानेर के शासक कर्ण सिंह के पुत्र पद्म सिंह और औरंगजेब के साले मीर तोजक के बीच एक हिरण के शिकार को लेकर विवाद हो जाता है। विवाद की गुत्थी सुलझाने के लिए मीर तोजक और पद्म सिंह औरंगजेब के दरबार में पहुँचते हैं। ये दरबार महाराष्ट्र के औरंगाबाद के किले में लगा हुआ था और जब वो दरबार में पहुँचते हैं तो एक समझने वाली बात थी कि उस वहां का कोतवाल, औरंगाबाद के उस किले का कोतवाल खुद मीर तोजक ही था। मीर तोजक को लगता है कि शासक पहला तो उसका जीजा है और दूसरा कि वो वहां का कोतवाल भी है, तो ये फैसला निसंदेह मीर तोजक के पक्ष में आएगा। औरंगजेब भी चाहता था कि पद्म सिंह को थोड़ा सा नीचा दिखाया जाए, क्योंकि पद्म सिंह का जो प्रभुत्व था वो राजपूती शासकों में बहुत ज्यादा था। लोग उन्हें बहुत ज्यादा सम्मान देते थे क्योंकि वो एक बहुत ही वीर योद्धा भी थे। और औरंगजेब ने फैसला सुनाया कि हिरण का बंटवारा दोनों में आधे आधे तरीके से कर दिया जाए। पद्म सिंह इससे नाखुश होते हैं और वो मना कर देते हैं। मीर तोजक, जिसके ऊपर औरंगजेब का हाथ था, वो औरंगजेब के बलबूते पद्म सिंह को भरे दरबार में अनर्गल बातें बतलाने लगता है और बोलते बोलते अपनी सीमा का उल्लंघन कर बैठता है। कहते हैं कि पद्म सिंह उस दिन जिस तलवार को अपने साथ रखे थे उसका वजन लगभग 20 किलो से भी ज्यादा था और उस तलवार से जब उन्होंने मीर तोजक के सिर पर वार किया तो उसका सिर कट के औरंगजेब के सामने जमीन पर गिर गया और तलवार जाकर वहीं पर बगल के एक खंभे में गिरी। आज भी औरंगाबाद के किले के उस खंभे में उस तलवार के निशान देखने को मिलते हैं। इधर जैसे ही मीर तोजक का सिर उस सभागार में गिरता है, औरंगजेब को इस बात का अंदेशा हो जाता है कि अब राजपूत उसके सभा में उसके आंखों के सामने विद्रोह करने वाले हैं। औरंगजेब वहां से खिसक लेता है, लेकिन मीर तोजक के समर्थन में अन्य सभी मुगलिया सेनापति खड़े हो जाते हैं। ऐसे में मोहन सिंह, जो कि उनके भाई थे, पद्म सिंह के चचेरे भाई, वो उनके सपोर्ट में आ जाते हैं और देखते देखते कुल पांच राजपूत सेनापति एक हो जाते हैं। कहते हैं कि उस दिन का जो वहां पे संग्राम हुआ था औरंगजेब के किले में, जो औरंगाबाद में जो संग्राम हुआ था, उस संग्राम में देखते ही देखते कई सारे मुगल सेनापतियों के सिर कटकर नीचे गिर गए थे।
और वहां से पद्म सिंह भागे भी नहीं थे। वो इंतजार में थे कि कोई दूसरा अगर किसी में हिम्मत हो तो वो आकर मीर तोजक के बॉडी को उठा कर ले जाए। हालांकि मोहन सिंह इसमें बहुत बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं और टोडा के राजा राय सिंह सिसोदिया अपने सैनिकों को भेजते हैं कि जाकर पद्म सिंह और मोहन सिंह तथा अन्य राजपूत शासक जो किले में हैं उन्हें वापस लाया जाए। पालकी भेजी जाती है और वो लोग वहां से वापस आने लगते हैं, लेकिन औरंगजेब में इतनी ताकत नहीं थी कि वो राजपूतों को रोक पाते। कहा जाता है कि बाद में औरंगजेब 20 किलोमीटर दूर अपने पुत्रों के साथ जाता है और पद्म सिंह से माफी मांगता है। साथ ही साथ ये भरोसा दिलाता है कि मोहन सिंह के मौत पर जो भी शख्स जिम्मेदार है उसे कड़ी से कड़ी सजा दिया, दिया जाए ताकि राजपूत विद्रोह पर नहीं उतरेंगे। और अपनी गलती को मानकर अपने साले के हत्या को माफ करते हुए औरंगजेब ने उस दिन राजपूतों के सामने अपनी नाक रगड़ी थी। हालांकि कई सारे लोग हैं जो इन घटनाओं पर विश्वास नहीं रखते हैं, पर इनके जो प्रमाण हैं वो भारत के कई सारे ऐसे विदेशी इतिहासकार हैं, कई सारे अंग्रेज इतिहासकार हैं जिनकी किताबों में देखने को मिलता है। इस घटना का प्रमाण भी औरंगाबाद के किले में, साथ ही साथ बीकानेर के संग्रहालय में मिलता है। उसके बाद भी आप चाहें तो द गजेटियर ऑफ बीकानेर में जाकर इसके संदर्भ को देख सकते हैं। उम्मीद है सच्चे फैक्ट्स को लेकर मैं जिस वीडियो को आपके सामने रखा था, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप इसे लाइक करेंगे तथा यदि अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लें, क्योंकि इतिहास से जुड़े कई सारे ऐसे रोचक वीडियो हमारे चैनल पर नियमित रूप से आते हैं। फिर मिलेंगे एक ऐसी घटना के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।